रोटी भी खाता हूँ तो बिना नमक की रोटियाँ खाता हूँ गाइस, बिना नमक की, बिकॉज नमक थोड़ा मैंने खा लिया ना गलती से तो बीपी हाई हो जाती है मेरी। तो मतलब बीपी के चक्कर में मेरे को, मैंने नमक छोड़ दिया, यानी नमक को, नमक तो मैं खाता ही नहीं <coughs> क्योंकि आयोडीन नाम का जो पदार्थ होता है वो फल सब्जियों के अंदर भी होता है, अनाज के अंदर भी होता है। और हम बेवकूफ़ लोग होते हैं जो भैंस के टांग आयोडीन के चक्कर में क्या करते हैं, भर भर के नमक खाते हैं। तो एक्चुअली में उससे दमा, हार्ट अटैक, हाई बीपी, इन जैसी चीज, दम, ऐसी बीमारियां घर कर लेती हैं। इस वजह से मैं खाता ही नहीं। लेकिन रेखा डॉन यहाँ पे देखा आप ऐसे पड़ी है भैंस की टांग, क्या करे वैसा, इसकी भी हालत ख़राब हुई पड़ी है। इसकी जुकाम लगती है ना, इतनी गंदी जुकाम लगती है भाई, या तो लगेगी नहीं और लग गई तो फिर गई तीन चार दिन की, और तीन चार दिन के अंदर है ना, मतलब ये मान के चलो कि पूरे शरीर को निचोड़ के रख देती है, इतनी गंदी जुकाम लगती है।
हाँ। पूरा शरीर टूट जाए। जाते हैं लेकिन
मैं जाता, हाँ, जाता हूँ, मैं जाता ज़रूर हूँ, बट वहाँ पे खाता नहीं हूँ, हाजिरी लगा के आता हूँ।
हम्म।
बट ये कहता हूँ भैया देखो बात ऐसी है, प्रॉब्लम करता है, मेरे को खाना नहीं है। जो चीज़ मेरे को सूट करती है ना मैं वही वही खाता हूँ, जैसे दूध, दलिया, छाछ, दही, रबड़ी, ठीक है, लस्सी, शिकंजी, इस तरह की चीज़ें, न कि ये कोल्ड ड्रिंक फोल्ड ड्रिंक, ये तो साली मेरे को जचती बिल्कुल ही।
आज आप बोल रहे थे ना कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे वहां पे।
अरे हाँ, कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे आज वहाँ पे। जय श्री राम दोस्तों, कैसे हो सब लोग? I hope कि आप सब बिल्कुल मस्त होंगे, बढ़िया होंगे। तो दोस्तों मैं तो उम्मीद करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे, लेकिन भैया मैं बिल्कुल भी बढ़िया नहीं हूँ। भैया खोपड़ी ऐसे घूम रही है ना दोस्तों, मतलब क्या बताऊँ। और रेखा डॉन की हालत ख़राब हुई पड़ी है ज़बरदस्त,
ओ सोना मैं कितनी गंदी लाग रही तूने।
गंदी लाग रही है, कहाँ कहाँ से कहाँ से लाग रही गंदी,
गाय वाली को वीडियो बना
इसकी हालत ख़राब हुई पड़ी है दोस्तों। ये बीमार हो रखी है बहुत तगड़ी, और मेरी भी लगभग चार दिन से तबीयत ख़राब हुई पड़ी है, लेकिन मैं किसी को एहसास नहीं होने देता कि मेरी तबीयत ख़राब है। एक्चुअल में क्या है कि सिर है ना सारे दिन ऐसे रहता है, ऐसे चक्री घूमता है, मेरे को चक्कर आते हैं सारे दिन। अब जहाँ पे मैं जॉब करता हूँ वहाँ पे भी रे, रेसिंग वाली जो गाड़ियाँ चलती है, गो कार्टिंग चलती है ना, तो वहाँ पे भी ऐसे भाई साहब, मतलब गाड़ी की तरफ देखता हूँ ना तो ऐसा लगता है जैसे धरती घूम रही है। लेकिन मैं किसी को एहसास नहीं होने देता, क्योंकि वहाँ पे अगर मैं bimari का या किसी चीज़ का भी अगर ऐसे कहूँगा कि मैं नहीं, मेरे को दिक्कत हो रही है, मैं काम नहीं करूँगा, तो वहाँ पे कोई नहीं सुनेगा, बिकॉज सबको अपना अपना, आप समझ सकते हो ना मैं क्या बोलना चाहता हूँ। वो जॉब है, वो नौकरी है भाई, वहाँ पे जॉब करना बहुत ज़रूरी है।
इसलिए थोड़ा
अपनी कुछ जिम्मेदारियाँ होती है उनको पूरी करनी होती है, इस वजह से मैं किसी को कुछ कह नहीं सकता। लेकिन रेखा डॉन यहाँ पे देखा आप ऐसे पड़ी है भैंस की टांग, क्या करे वैसा, इसकी भी हालत ख़राब हुई पड़ी है। इसकी जुकाम लगती है ना, इतनी गंदी जुकाम लगती है भाई, या तो लगेगी नहीं और लग गई तो फिर गई तीन चार दिन की, और तीन चार दिन के अंदर है ना, मतलब ये मान के चलो कि पूरे शरीर को निचोड़ के रख देती है, इतनी गंदी जुकाम लगती है इसको।
हाँ। पूरा शरीर टूट जाए।
कल मैं तो था जॉब के ऊपर, मैं तो जॉब पे गया हुआ था ड्यूटी पे, और ये पीछे से कह रही कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई तगड़ी। मैंने कहा भाई क्या दिक्कत हो गई अब?
कि इसके हो गए नाक, दोनों नाकों के रास्ते जाम, जैसे ट्रैफिक जाम होता है ना वैसे नाक का रास्ता बिल्कुल जाम हो गया।
और आखा वासा हो जाओ तुम्हारे।
और फिर बस रोना धोना स्टार्ट, आंखों में आंसू स्टार्ट।
हाँ।
जुकाम लगती है ना तो बहुत गंदी लगती है। और फिर क्या है कि ऐसे नाजुक स्थिति के अंदर इसको फिर मैं हाई डोज वाली दवाएं भी नहीं दिला सकता।
नहीं वहाँ से फायदा होता तुम काटो बना के लेती ना वहाँ से उमर फायदा जाता
हाँ, अगर तेरे को दवाई दिला देता ना, वैसे अगर नॉर्मल, अगर तू प्रेग्नेंट नहीं रहती और वैसे मैं तेरे को काढ़ा बना के पिला देता तो तुरंत तो फायदा हो जाता तेरा ना।
फायदा जाता।
दोस्तों मैं ना, मेरी एक आदत है, दवाई मैं बाद में लेके आता हूँ, मेडिसिन तो बाद में लूँगा, उससे पहले मैं काढ़ा बना के पिलाता हूँ और पीता हूँ, क्योंकि काढ़ा एक ऐसी चीज़ है ना, आयुर्वेदिक चीज़, जिससे अपनी बॉडी के अंदर वो जाएगा ना तो उससे नुकसान कतई भी नहीं होने वाला, उसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, प्लस पॉइंट ये रहता है। लेकिन दवाइयाँ अगर ज़्यादा डोज की ले ली हमने तो वो नुकसान कर देगी। ये तो इसके बस यही हालत हुई पड़ी है। ये देखो कमरे के अंदर देखो क्या ये भगोना पड़ा, इसके अंदर इसको भाप दे रहा हूँ मैं।
और देखो नीचे को जो ड्रेसिंग टेबल पर जो एक दो है दो है रखी नीचे।
वो देखो कितनी सारी दवाइयाँ, देखो कितनी सारी दवाइयाँ रखी है। ड्रेसिंग टेबल पर दूध है प्लस दवाइयाँ हैं, और एक ये पानी की बोतल के साथ इस काली वाली थैली के अंदर मेरी दवाइयाँ हैं, because मेरे भी बहुत भयंकर लपड़ा हुआ पड़ा है यार। मेरा जो लीवर है वो पता नहीं है फैटी लीवर कैसे बन गया, मतलब उसके अंदर साले में कुछ खा लेता हूँ ना थोड़ा बहुत भी तो मतलब दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। दो बाहर की कोई भी चीज़ पचती नहीं है भाई, घर की, घर की भी मैंने चीज़ खा के देख ली, घर वाली चीज़ भी नहीं पच रही, भैंस की टांग करूँ तो क्या करूँ।
बाहर की चीजें।
अगर आपके पास कोई सजेशन है कि लीवर को स्ट्रॉन्ग कैसे बना के रखना है, हैं
आपको सिर्फ वो पचता है बिंचू की सब्जी, दलिया, दूध और या फिर पतली पतली चपाती, बस।
बस।
इसके अलावा आप कुछ भी नहीं खा सकते।
तो सुना आपने, मैं खाता हूँ बिना छुकी हुई सब्जी, बिना नमक बिना मिर्च की।
हाँ।
रोटी भी खाता हूँ तो बिना नमक की रोटियाँ खाता हूँ गाइस, बिना नमक की, because नमक थोड़ा मैंने खा लिया ना गलती से तो बीपी हाई हो जाती है मेरी। तो मतलब बीपी के चक्कर में मेरे को, मैंने नमक छोड़ दिया, यानी नमक को, नमक तो मैं खाता ही नहीं <coughs> क्योंकि आयोडीन नाम का जो पदार्थ होता है वो फल सब्जियों के अंदर भी होता है, अनाज के अंदर भी होता है। और हम बेवकूफ़ लोग होते हैं जो भैंस के टांग आयोडीन के चक्कर में क्या करते हैं, भर भर के नमक खाते हैं। तो एक्चुअली में उससे दमा, हार्ट अटैक, हाई बीपी, इन जैसी चीज, दम, ऐसी बीमारियां घर कर लेती हैं, इस वजह से मैं खाता ही नहीं। तो नमक तो मैंने बंद कर दिया, और लीवर की वजह से मैंने तेल भी बंद कर दिया, बिना छुकी हुई सब्जी, जैसे कि दाल पालक, ज़्यादातर तो, ज़्यादातर तो मैं दाल ही बनवाता हूँ, पालक वगैरह ये मतलब पानी, मतलब नॉर्मल पानी की सब्जी खा रहा हूँ, कुल मिला के बात ही है भाई स्वस्थ रहने के लिए। और ये तू क्या खा रही है?
तू सब चल रही है।
हाँ।
अब दो दिन से तेरी सिट्टी पिट्टी गुल, कल से और आज से।
हाँ। दो दिन में काया चो लग रही पहले तो मैं काई चीनी का बटका बल्ले जी पतासा का बटका बल्ले जी मीठा का चक्कर और अब मीठो रखियो दिल रखियो जल्दी जाए फिर भी मैं मीठो को खरी।
काई चौको को नाग रहे हो। जी। तो बड़ा यही होता है जुकाम के अंदर है ना, आदमी का शरीर ऐसे टूट जाता है ना कि बस।
मैं तो माड़गस बड़गस ना काई काई खाती रहूँ जी पहले तो।
अब देख लो, कुछ भी कुछ भी नहीं खा रही इस टाइम पे। आज सुबह का मैंने कम से कम इसके पास बीस फ़ोन तो कर ही दिया होगा तेरे पास।
हम्म।
बीस फ़ोन तो कर दिया उन्होंने।
हम्म।
एक एक हर दस मिनट की मैं इंफॉर्मेशन ले रहा था कि इम्प्रूवमेंट हुआ कि नहीं हुआ।
हम्म।
लेकिन गाइज मैंने इसको एक चीज़ बता दी, कुछ भी कर लेना लेकिन ये अड़गस बड़गस चीज़ें नहीं खानी है। कुल मिला के अंट शंट कुछ भी खा लेते ना अपन, बहुत तबीयत ख़राब हो जाती है उससे,
मैं खाती नहीं हूँ।
बहुत भयंकर तबीयत ख़राब होती है कुछ भी। और मैं तो, मैंने तो 2020 में मेरी दिक्कत हुई थी, छोड़ दी मैंने सब कुछ खाना ही बंद कर दिया। जीमण शादी हो, स्वामणी हो, चाहे कुछ भी हो, मैं जीमता नहीं, जीमने जाता ही नहीं मैं, बंद कर दिया मैंने, जीमना भी बंद कर रखा है बिल्कुल।
चले तो जाते हैं लेकिन खाता
मैं जाता, हाँ जाता हूँ, मैं जाता ज़रूर हूँ, बट वहाँ पे खाता नहीं हूँ, हाजिरी लगा के आता हूँ।
हम्म।
बट ये कहता हूँ भैया देखो बात ऐसी है, प्रॉब्लम करता है, मेरे को खाना नहीं है। जो चीज़ मेरे को सूट करती है ना मैं वही वही खाता हूँ, जैसे दूध, दलिया, छाछ, दही, रबड़ी, ठीक है, लस्सी, शिकंजी, इस तरह की चीज़ें, न कि ये कोल्ड ड्रिंक फोल्ड ड्रिंक ये तो साली मेरे को जचती बिल्कुल ही।
आज आप बोल रहे थे ना कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे वहाँ पे।
अरे हाँ, कोल्ड ड्रिंक लेके आए थे आज वहाँ पे, सभी लड़कों ने देखे, क्योंकि आज से चाय बंद कर दी।
बोले ठंड में कोल्ड ड्रिंक थे मत भी लीजो।
गाइस चाय बंद हो गई यार। हम जहाँ जॉब करते हैं ना वहाँ पे यार लड़के, मतलब स्टाफ के जो कुछ लड़के हैं, एक आध अपवाद है यार, हर जगह नहीं होते हैं, बट अपवाद है, वो क्या कर देते हैं कि यार गंदगी कर देते हैं। तो मतलब हमारे जीएम सर ने देख लिया वो चीज़, तो रेस्ट्रिकेशन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम अपने घर में भी गंदगी नहीं करना चाहते, कहीं पर भी गंदगी नहीं देख सकते। तो हम जहाँ जॉब कर रहे हैं तो वो हमारी प्रॉपर्टी तो है नहीं, जिनकी प्रॉपर्टी है वो भी हर चीज़ को देखते हैं कि साफ़ सुथरी रहेगी तो कस्टमर्स देखेंगे, रिव्यू देखेंगे कि हाँ।
तभी आएँगे कस्टमर भी तभी आएँगे साफ़ सुथरी जगह।
नहीं, कस्टमर्स को अगर कुछ भी गंदगी दिख जाती है ना तो वो मतलब मन नहीं करता, तो बंदा दोबारा जा नहीं, जाता नहीं है।
हम्म।
और चलो वो तो एक कस्टमर्स की बात हो गई, पर्सनली मैं तो अपने घर में अपने फैमिली के अंदर ही देखे ना तो अपन वहाँ पे भी गंदगी नहीं फैलाते हैं, तो हम किसी की दूसरे की प्रॉपर्टी पे गंदगी कैसे कर सकते हैं।
हम्म।
तो वहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें दिख गई थी जो नहीं होनी चाहिए थी, इस वजह से आज सभी लड़कों का दिमाग ख़राब हो रहा था, ऐसे सिर दुख रहा था बिना चाय के। बट कोई दिक्कत नहीं, फिर उन्होंने कहा कि यार चल ठीक है चाय तो नहीं है तो थोड़ी कोल्ड ड्रिंक ही पी ले। तो मैंने तो पी नहीं, बट कोई नहीं यार, कंट्रीब्यूशन करना ज़रूरी है, because we as team, तो हम सब टीम थे, तो टीम कभी कौन कभी कौन ऐसे पिला देता है।
hmm.
तो मैंने दे दिया, बीस रुपए की बात थी यार, अब गरीब आदमी है बीस रुपए दे सकते हैं। सारे लड़कों ने यार दस दस, कोई पाँच रुपये, कोई दस, कोई बीस दिया।
आप भी दिए थे क्या?
मैंने बीस रुपये दिए थे मैंने भी।
आप तो पिए नहीं थे।
अरे नहीं पिया तो क्या हो गया यार, मेरी उसकी धर्मराज नहीं पी ली। एंड गाइस बीच में ही कॉल आ गया दोस्त का, तो भैया वीडियो बंद हो गई बीच में। अब बज रहे हैं रात के कितने, ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट, यानी कि बारह बजे का टाइम हो रहा है। और रेखा डॉन सो रहा है, इसको नींद आ गई, इसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही है, इस, इसको हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा मेरे को लग रहा है। डॉक्टर के पास ले जाके इसकी सुई लगाऊंगी, लगाऊंगी नहीं लगाऊंगा, नहीं डॉक्टर नहीं तो लगाएंगी, सुई लगाएगी, सुई लगा, सुई लगा के लिया थी ना तो तेरी तबीयत ख़राब नहीं होती, अब तक तो ठीक।
वो खुद लगाई नहीं।
गाइज मैंने इसको ये कहा था कि सुई लगवा लेना, इसने इंजेक्शन नहीं लगवाया, और नहीं लगाने का क्यों नहीं लगाई?
खुद ही नहीं लगाई थी। मुझे सुई से डर नहीं लगता।
सुई से डर नहीं लगता। ये लंबी लंबी सुई खाई इसने, ये लंबी लंबी, तीन महीने तक लगातार सुइयां खाई थी इसने, पता है।
बहुत सारी।
कोई नहीं, मैं ऐसे ही वीडियो बनाते रहूँगा। ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए हमें आप सब लोगों का सपोर्ट चाहिए, सपोर्ट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। वो जो बटन दिख रहा है आपको लाल लाल, उसको जूता फेंक के मारो या बर्तन फेंक के मारो, मुझे नहीं पता, क्लिक हो जाना चाहिए, फटाफट क्लिक कर देना, ठीक है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आऊँगा और, और भी अच्छी अच्छी बातें लेके आऊँगा। तब तक के लिए till and bye bye, see you soon.